लगता था कि रतन टाटा पूरे जीवन भर, हमारे जीवन भर, आने वाले जीवन में हमेशा रहेंगे। तो आज मैं कहूँगा कि देश ने अपना एक रत्न खो दिया है और उनका नाम था रतन टाटा। मेरी मुलाकात उनसे कुछ साल पहले लंदन में हुई थी। बकिंघम गेट में उनका एक ताज का होटल है, तो मुझे मिले थे। लगता था कि रतन टाटा पूरे जीवन भर, हमारे जीवन भर, आने वाले जीवन में हमेशा रहेंगे, क्योंकि कुछ लोग आप उनको हमेशा मिलते नहीं हैं, बट उनका एहसास देश के इंफ्रास्ट्रक्चर में नज़र आता है, देश के चैरिटी इंस्टीट्यूशन में नज़र आता है, देश के आबो हवा में नज़र आता है, अच्छाई में नज़र आता है। तो आज मैं कहूँगा कि देश ने अपना एक रत्न खो दिया है और उनका नाम था रतन टाटा। आ, मेरी मुलाकात उनसे कुछ साल पहले लंदन में हुई थी। बकिंघम गेट में उनका एक ताज का होटल है, तो मुझे मिले थे और पाँच सात मिनट तक बात करते रहे और फिर बोले कि I like your comedies, आप I laugh when I see you sometimes, not very often but rarely I saw one और टू कॉमेडीज। बट उसके अलावा I think किसी इंसान को अगर अपना आदर्श बनाना है तो उसमें रतन टाटा सबसे ऊपर नंबर पर आएंगे। चाहे वो चैरिटी के नाम पर हो, चाहे वो गिविंग के नाम पर हो, चाहे वो प्रिंसिपल्स के नाम पे हो, चाहे वो अनुभवों के नाम पर हो, और किस तरह से क्वाइटली काम अच्छा करना चाहिए। इंडस्ट्रियलिस्ट तो नज़र ही नहीं आते थे वो। टाटा का इंडस्ट्रियलिस्ट होना ज़्यादा ध्यान में नहीं आता था, पर टाटा का गिवर, एक चैरिटेबल नेचर, वो हमेशा ध्यान में रहता था। हमारे यहाँ तो मुहावरा था ना कि अपने आप को टाटा पर समझता है क्या, तो ये वैसे टाटा हैं जिनको कभी टाटा करने का दिल नहीं करेगा। बट उनकी लेगेसी अच्छाई की, गुडनेस की, चैरिटी की, प्रिंसिपल्स की, ऑथेंटिसिटी की, I think हमारे लिए एक प्रेरणात्मक स्रोत रहेगी और उनका नाम हमेशा भारत में नहीं बल्कि पूरे विश्व में रोशन रहेगा, because he is a symbol of goodness, he is a symbol of efficiency, he is a symbol of principles. So वो याद दिलाते रहते हैं कि ये इंसान जो है ऐसा अगर मैं दस परसेंट भी बन सकूं तो मैं अपने आप को बहुत ही खुशनसीब समझूंगा।
बहुत बड़ी बड़ी कार कंपनियों के मालिक, पूरे देश में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर उनका, और एक अचानक एक ताज में एक छोटी नैनो में रतन टाटा जी आए अभी पिछले कुछ दिनों में।
मैंने तो उनके इतने इतने किस्से सुने हैं कि वो अपनी गाड़ी में, छोटी गाड़ी में आते थे, कोई ऐसा उनका ऑफिस नहीं था। तो सिंप्लिसिटी, घर भी छोटा था, हाँ बिल्कुल।
घर भी छोटा सा, छोटा घर।
सिंप्लिसिटी का इससे बड़ा उदाहरण कहीं हो ही नहीं सकता है। अब मैं ये कहना चाहूँगा कि रतन टाटा जी ने अपनी अमीरी का एहसास तो हमें कराया ही नहीं, क्योंकि उन्होंने हम अपनी अमीरी का एहसास नहीं कराया तो इसलिए हमें अपने छोटे होने का एहसास कभी नहीं हुआ।